एक समय की बात है, गांधी जी अपने आश्रम में बैठे थे। उसी समय एक महिला अपने बच्चे को लेकर बापू के पास आई और बोली, बापू मेरा बच्चा बहुत गुड़ खाता है, इसे गुड़ खाने से मना कीजिए। बापूजी बोले, अगले रविवार को आना। महिला अगले रविवार को अपने बच्चे के साथ आती है। बापू ने फिर वही बात दोहराई, अगले रविवार को आना। महिला को गुस्सा आया, लेकिन सर झुकाकर चली गई। ऐसा चार सप्ताह तक चला। इस बार महिला सोच कर आई थी कि बापू यदि कुछ नहीं बोलते तो मैं उन्हें खरी खोटी सुनाकर चली जाऊंगी, परंतु उस रविवार को बापू ने बच्चे को गुड़ खाने से मना कर दिया। पर महिला से नहीं रहा गया तो वह पूछ बैठी, इतना ही बोलने के लिए इतने दिन क्यों लगा दिए? तब बापू बोले कि मैं स्वयं बहुत गुड़ खाता हूँ। बच्चे को मना करने से पहले इतने दिनों में मैं स्वयं को गुड़ खाने से रोकने की आदत बना रहा था, तब जाकर बच्चे को मना किया। तो इससे यह शिक्षा मिलती है कि दूसरों को सुधारने से पहले स्वयं को सुधारना जरूरी है।